हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पे। और आज हम इस वीडियो में जो चर्चा करने वाले हैं वो करने वाले हैं अनुसंधान अभिक्षमता यानी कि रिसर्च एप्टीट्यूड का एक टॉपिक रहेगा। शोध के साक्ष्य की इसमें हम बात करेंगे, ठीक है, जिसमें कि प्राथमिक स्रोत और द्वितीय स्रोत की बात करेंगे। और फिर उसके बाद जानेंगे ग्रंथ सूची जो होती है उसके लिखने का तरीका कौन सा होता है, ठीक है, कैसे कैसे लिखा जाता है उसका, और पूरा स्टेप देखेंगे। और फिर उसके बाद शोध प्रबंध लेखन की विशेषता जानेंगे, ठीक है। तो आज हम ये चर्चा करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लेना, ताकि इस तरह की वीडियो जब जब हम डालें आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। और अगर आपने अभी तक हमारी पहले की वीडियोस नहीं देखी है तो जरूर देख लें, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, क्लिक करके आप हमारी पहले की इसी तरह की सभी टॉपिक्स पर वीडियोस देख सकते हैं। तो देखिए, शोध में साक्ष्य सामग्री, तो जो साक्ष्य होते हैं, जो डेटा होता है शोध में, वो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, ठीक है, शोध को सफल बनाने के लिए। तो ये जो साक्ष्य होते हैं ये हमें दो स्रोतों से प्राप्त होते हैं, प्राथमिक स्रोत और द्वितीय स्रोत। दोनों में अंतर क्या है? तो जो प्राथमिक स्रोत होता है इसमें जो डेटा हमें मिलता है वो एकदम प्रत्यक्ष होता है, ठीक है, जबकि द्वितीय स्रोत में हम डेटा को अप्रत्यक्ष तरीके से प्राप्त करते हैं, ठीक है। अब मैं समझाता हूं प्राथमिक स्रोत में, जैसे कि मूल पुस्तक हो गई, इस अब ये प्राथमिक स्रोत के अंतर्गत आता है क्या, मूल पुस्तक। मूल पुस्तक मतलब जो लेखक के द्वारा अपने हाथ से अपनी समझ से लिखी गई है, ठीक है, तो वो कहलाएगी मूल पुस्तक। और ये क्या हो गया आपके लिए, ये एक प्रत्यक्ष जो है स्रोत हो गया आंकड़े का, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन कैसा पूछ लेता है, आपसे ऑप्शन दे दिया जाएगा और पूछ लेता है इसमें से कौन सा प्राथमिक स्रोत के अंतर्गत आता है या फिर इनमें से कौन सा जो है वो द्वितीय स्रोत के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो मूल पुस्तकें जो होती हैं ये प्राथमिक स्रोत का हिस्सा होती हैं। शोध पत्र जो होते हैं, ठीक है, ये भी जो है प्राथमिक स्रोत में ही आता है, ठीक है। और उसके बाद पांडुलिपियां जो होती हैं वो भी प्राथमिक स्रोत का हिस्सा होती हैं। मूल लेख जो होते हैं ये भी प्राथमिक स्रोत का हिस्सा होते हैं। और शोध प्रबंधन जो होता है ये भी प्राथमिक स्रोत के अंतर्गत ही आते हैं, ठीक है। द्वितीय स्रोत की अगर हम बात करें तो द्वितीय स्रोत में जो है हमें अप्रत्यक्ष रूप से जो है आंकड़े प्राप्त होते हैं, यानी उन आंकड़ों मतलब अप्रत्यक्ष रूप से का मतलब यहाँ पर यह है, जैसे कि मान लो न्यूज़पेपर है, न्यूज़पेपर जो है उसमें कोई घटना घटी, ठीक है, अब वो न्यूज़पेपर से जो है वो ईयर बुक बनाई गई, न्यूज़पेपर से ईयर बुक बनाई गई कि एक एक, एक साल में जो है कौन कौन सी घटना घटी, तो जो ईयर बुक है ये द्वितीय स्रोत कहलाएगी। क्यों? क्योंकि इसमें जो डेटा लिया गया है वो इनडायरेक्ट तरीके से लिया गया है, ठीक है, तो ईयर बुक जो है ये द्वितीय स्रोत के अंतर्गत आएगी। इंसाइक्लोपीडिया जो होती है ये भी द्वितीय स्रोत में आती है। संपादित जो ग्रंथ होते हैं वो भी द्वितीय स्रोत में आते हैं। अनुवादित जो पुस्तकें होती हैं जिनका ट्रांसलेशन किया जाता है वो भी द्वितीय स्रोत में आती हैं, और अन्य ग्रंथ वगैरह जो होते हैं ये भी द्वितीय स्रोत के अंतर्गत ही आते हैं। ठीक है, तो प्राथमिक स्रोत में ये आपको याद रखने हैं और द्वितीय स्रोत में ये जो लिखे हैं इन्हें आपको याद रखना है। अब अगर हम बात करें कि ग्रंथ संदर्भ ग्रंथ सूची जो है लिखने का वैज्ञानिक ढंग क्या होता है, ठीक है ना। अगर आपने किताबें पढ़ी हो, ठीक है, लेखकों की, तो या कोई भी पुस्तक अगर आपने पढ़ी हो, तो अगर वो पुस्तक या वो जो किताब है उसमें जो डेटा वगैरह लिया गया है वो दूसरे कहीं से लिया गया है, दूसरे किसी किताब से लिया गया है या दूसरे किसी स्रोत से लिया गया है, तो उसको उस किताब में दर्ज करना होता है। ठीक है, जैसे मान लें आप कोई किताब लिख रहे हैं और आपने किसी भी आ, आ, कह सकते हैं किसी भी डेटा को किसी की बुक से लिया है, तो आपको उस बुक के बारे में उसमें लिखना पड़ेगा कि भाई ये डेटा हमने इस बुक से लिया है। अगर ऐसा नहीं करेंगे क्या होगा, तो इसमें फिर काफ़ी प्रॉब्लम होती है, फिर वो लीगल कार्रवाई उसके खिलाफ जो है की जाती है पब्लिशर के द्वारा, ठीक है ना। तो इसलिए ये लिखना बहुत ज़रूरी होता है। तो जैसे हम कहते हैं संदर्भ ग्रंथ सूची, आप कोई लेख लिख रहे हैं, आप कोई पुस्तक लिख रहे हैं, तो आपने किस पुस्तक की सहायता ली है उसे लिखने के लिए, उसे भी आपको जो है दिखाना पड़ता है, ठीक है। वो कहलाता है संदर्भ ग्रंथ, ठीक है ना, जिसकी आप सहायता लेके अपना लेख लिख रहे हैं या अपनी पुस्तक लिख रहे हैं, ठीक है। तो उसको लिखने का ये वैज्ञानिक तरीका है, ये पूरा पैटर्न आपको पता होना चाहिए। देखिए, सबसे पहले लिखा जाता है, जैसे मान लो आपने कोई लाइन ली है, चार पांच लाइन ली है और अपनी बुक में लिखी हुई वैसी की वैसी, तो सबसे पहले आपको जो है उस लेखक का नाम लिखना पड़ेगा और नाम में सबसे पहले उसका अंतिम अक्षर लिखना पड़ेगा, फिर उसका नाम आएगा। यानी कि अगर मान लो किसी का नाम है, आ, किसी लेखक का नाम है रजनी कोठारी, ठीक है ना, रजनी कोठारी, तो पहले कोठारी आपको लिखना पड़ेगा, कोठारी, और फिर रजनी लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है। यानी पहले सरनेम आता है फिर नाम आता है, ठीक है ना। तो ये चीज स्टेप आपको याद रखना है, पहले लेखक का जो नाम होगा उसका अंतिम अक्षर, फिर उसके बाद उसके आगे जो आता है उसका नाम, ठीक है। फिर उसके बाद आता है पुस्तक का नाम, ठीक है ना, जिस किताब से आपने लिया उस किताब का नाम क्या है। फिर उसके बाद आपको लिखना पड़ेगा पुस्तक का प्रकाशन, यानी किसने उसको पब्लिश किया है। और फिर उसके बाद लिखना पड़ेगा कि वो जो प्रकाशक है वो किस स्थान पर है, उस स्थान का नाम भी लिखना पड़ेगा। और फिर उसके बाद आपको लिखना पड़ेगा पृष्ठ संख्या, यानी कौन सा पेज से आपने ये लिया है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा स्टेप जो है इसे फॉलो करना पड़ता है संदर्भ ग्रंथ सूची में, ठीक है ना। और अमेरिका वगैरह की अगर हम बात करें तो थोड़ा सा पैटर्न डिफरेंट होता है वहाँ पर, ठीक है ना। तो उसमें जो है लिखने का जो अगर कोई भी चीज़ ली जाती है, ठीक है, किसी भी बुक से, तो उसको जो है अलग तरीके से डिज़ाइन में या फिर बोल्ट में उसे लिखा जाता है, हाईलाइट करके लिखा जाता है। जबकि भारत में ऐसा नहीं है। भारत में जो लेख होते हैं पुस्तकों वगैरह में, वो लिखे जब जाते हैं तो उसके नीचे ही हम जो है ग्रंथ सूची भी डाल देते हैं और लास्ट में अंतिम जो पेज होते हैं किसी भी किताब के उसमें भी हम लिख देते हैं। ठीक है, अब देखिए वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक ज़रूर करना। ठीक है, हज़ारों की संख्या में वीडियोस लोग देखते हैं लेकिन लाइक कम आते हैं, तो अधिक से अधिक जो है वीडियो को लाइक ज़रूर करा करें ताकि इस तरह की वीडियोस आपको मिलते रहे। और पहले की वीडियोस अगर आपने नहीं देखी तो ज़रूर देखें, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है मैंने। ठीक है ना, अब शोध प्रबंध लेखन की कुछ विशेषताएं भी आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, जब कोई भी व्यक्ति शोध करता है तो उस शोध का मुख्य उद्देश्य जो होता है वो होता है समस्या का समाधान। ठीक है, तो पहली विशेषता तो ये हो गई कि आपका जो शोध होता है वो व्यवहारिक समस्याओं का समाधान करने वाला होना चाहिए। ठीक है ना, और होता ही है, लगभग जितने भी शोध होते हैं वो कहीं ना कहीं किसी समस्या का समाधान ही खोजते हैं। दूसरा, व्यवहारिक पक्ष पर जो है सैद्धांतिक पक्ष से ज़्यादा बल दिया जाना चाहिए। ठीक है ना, एक शोध प्रबंधन में जो है व्यवहारिक पक्ष पे ज़्यादा बल दिया जाना चाहिए सैद्धांतिक पक्ष की तुलना में। और तथ्यों को तथ्यों को समझकर, तथ्यों का अध्ययन कर कर तब जो है व्यवहारिक अध्ययन किया जाना चाहिए या व्यवहारिक समस्या का समाधान किया जाना चाहिए। ठीक है, तो इसमें तथ्यों को भी जो है महत्वपूर्ण माना जाता है, तथ्यों का को समझा जाता है, उसका अध्ययन किया जाता है, तब उस पर जो है उस समस्या का समाधान किया जाता है। ठीक है, तो ये तीन पॉइंट आज की वीडियो में हमने डिस्कस किए हैं। ठीक है, जिसमें हमने पहले बात की शोध में साक्ष्य सामग्री यानी कि प्राथमिक और द्वितीय स्रोत के बारे में, संदर्भ ग्रंथ सूची लिखने का जो वैज्ञानिक ढंग है उसके बारे में, और शोध प्रबंध लेखन की विशेषता। ठीक है, वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें ताकि इस तरह की वीडियोस जब जब हम आप डालें आपको नोटिफिकेशन जो है मिलता रहे। तैयारी कर रहे हैं अगर आप UGC NET की तो आप हमारे पहले की वीडियोस को एक बार ज़रूर देखें, लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। UGC net paper one और एक्सप्लेन वीडियो के नाम से हमारी प्लेलिस्ट है। ठीक है, तो वहाँ पे क्लिक करके आप देख पाएंगे। Thanks for watching this video.